जय महाकाल। नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल all mix gyan sagar आपका स्वागत है। आशा करता आप सब लोग अच्छे होंगे, आपके घर परिवार में हमेशा खुशी मंगल बनी रहे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बहुत अच्छी जानकारी बताने जा रहा हूं। <clears throat> दोस्तों, इस वीडियो में आपको एक ऐसा जानकारी के बारे में बताने जा रहा हूं जिनसे कई लोगों ने इसके बारे में प्रश्न किया था कि कई घरों में चोरियां हो जाते हैं और चोरी भी कई प्रकार का सोना चांदी हो या कोई भी लोह संबंधित कोई भी चीज़ हो या फिर पैसे की चोरी हो या फिर गाय बकरी, बहुत सारी चोरी हो जाते हैं। उसको कई जगह हजरात के माध्यम से पूछा लगाते हैं, कई चीज़ मिलते भी हैं, बाद में नहीं मिलते हैं। पहले प्रश्न हो जाता है कि इसको पता कैसे लगाएं कि वो मिला नहीं है। इसको हजरात के माध्यम से फिर अन्य तरीका से उसको जाना जाता है, जिसके बारे में मैंने पिछली वीडियो में बताया हूँ। <clears throat> तो आप यदि आपको खोजने पर या फिर आप नहीं जान पा रहे हैं कि इसको कौन व्यक्ति ले गया हो, आप चाहते हैं कि वह कीमती सामान है और उनको दंड मिले, क्योंकि कभी भी चोरी करना शास्त्रों के हिसाब से भी महापाप बताया गया है, इसलिए चोरी नहीं करना चाहिए। यदि कोई कर दिया है तो उनके लिए एक ऐसा प्रयोग बताने जा रहा हूँ जिनको कर देने से जो व्यक्ति चोरी किया होगा वो जिंदगी भर और कभी किसी की चोरी नहीं करेगा, वो सबक मिल जाएगा। तो यह एक अनूठा एक प्रयोग बताने जा रहा हूँ, इसको यदि आवश्यकता हो तो तब इसको कीजिए। इसमें आपको किसी को कुछ बोलना नहीं है, कुछ भी नहीं करना है, जबकि <clears throat> इनका प्रयोग से जो चोरी किया है उनको ही सजा मिलेगा, चाहे मुर्गी की चोरी किया हो या सोना चांदी हो या रुपया पैसा हो या गाय या बकरी, जो चोरी किया हो उनको ही इसका सजा मिलेगा। इस विधा जो मैं जानकारी बता रहा हूँ इसको बिना स्किप स्किप किए भी आप देखिएगा, जब पूर्ण रूप से आप समझ जाएंगे तभी इसका प्रयोग कीजिएगा। यह प्रयोग एक अद्भुत प्रयोग है और यह थोड़ा सा जटिल है, इसको मैं अच्छी सरलता रूप से आपको समझाने की कोशिश करूंगा, आप वैसे इसको कीजिएगा। यह साधना मंत्र है, यह <clears throat> एक मंत्र विधान है जो शीतला माता, महाकाली और भैरव के माध्यम से चलता है। इसलिए महाकाली का और भैरव का और <clears throat> शीतला माता का पूजा करना अनिवार्य है। अब इसके माध्यम से चलेगा, इसको कैसे करना है आगे विस्तार से सुनते रहिए। सबसे पहले किसी भी शुभ दिन में, मंगलवार या शनिवार के दिन, किसी भी शीतला माता का मंदिर है वहां पे एक नारियल, एक नींबू, बंगला पत्ता, लौंग इलायची आपको लेकर के जाना है और एक सोलह श्रृंगार यानी कि जो माता रानी में चढ़ाते हैं चुनरी और एक जिसमें चूड़ी बिंदी होता है, छोटा टुकड़ी देते हैं जो नौकन्या के समय दिया जाता है, वो आपको लेके जाना है और शीतला माता के पास जाना है। और नीम की डगाली, आपको एक नीम का पेड़ है, उनका एक डगाली आपको लेके जाना है और शीतला माता के पास में जा करके अर्जी विनती करना, हे शीतला माता, मैं जो है कोई भी व्यक्ति यदि चोरी किया कराया हो तो उसको उसको फरियादी का आपके पास में अर्जी लगाऊंगा, कृपया करके उसको सुन लीजिएगा और वह कार्य को पूर्ण कर दीजिएगा। इस तरह आपको बोलना है और उनको वहाँ पे अर्पित करके चले आना है। हाँ, जो अर्पित करेंगे उस समय उस मंत्र को वहाँ पे आपको सात बार उच्चारण करना है, सात बार या फिर इक्कीस बार। इक्कीस बार करेंगे तो भी ठीक है, सात बार करेंगे तो भी ठीक है और ग्यारह बार करेंगे तो, तो भी ठीक है। इक्कीस बार कर लिए तो और अति उत्तम है, यह कर देना है। यह पहला विधान है। अब आपको किसी भी महाकाली का मंदिर है या काली का मंदिर है, वहाँ भी आपको जाकर के यही सामग्री देना है, नारियल, बंगला पत्ता, लौंग इलायची, नींबू और सोलह श्रृंगार। ये समय वहाँ पे मिठाई भी दे सकते हैं। <clears throat> उनको लेकर जाना है और फिर वहाँ अर्जी विनती करके आप वहाँ भी इक्कीस बार मंत्र पाठ करके इस मंत्र को वहाँ भी सिद्ध कर लीजिएगा। उसके बाद में आपको उनको भैरव के नाम से अब किसी शमशान जगह में या फिर चौरास्ता, ज़्यादातर उत्तम होगा शमशान घाट में, वहाँ जाने, वहाँ जा करके एक नारियल, एक काला कपड़ा और बंगला पत्ता, लौंग इलायची, थोड़ी सी यदि मुर्गे का मांस हो जाता है तो, या फिर वो ना हो तो एक देसी अंडा मुर्गी का, या देसी ना मिले तो कोई भी एक अंडा और थोड़ी सी शराब, इनको वहाँ लेकर के यही अर्जी विनती करने के मैं जब भी किसी चोरी किया हुआ फरियाद फरियादी आता है तो उनका फरियाद आपके आपके पास में सुनाऊंगा, आप कृपया इस कार्य को पूर्ण कर दीजिए। या आपको कहना है, कहकर उस सामग्री को आपको दे देना है, वहीं पे छोड़ के आ जाना है और वहाँ भी इस मंत्र को इक्कीस बार पढ़ लेना है। यह तीनों प्रक्रिया होने के बाद में यह तीनों कर लेंगे। उसके बाद में जब भी कोई व्यक्ति आपके पास में चोरी का सामग्री ऐसा से चोरी हो गया आपको बताता है तो आप ठीक है, उनका अगर कोई दूसरा गाँव है तो उनके घर का, या फिर जिस जैसे कि बकरी चोरी हो गया है, ठीक है, या फिर सोना चांदी कोई भी हो तो वहाँ का थोड़ा सा मिट्टी आप मंगा लीजिएगा जहाँ से चोरी हुआ हो, जिस स्थान का है। यदि वहाँ मिट्टी ना हो तो वहाँ से आंगन से आसपास से ले लीजिएगा और उस व्यक्ति का नाम ले लीजिए जिसके घर जिसका चोरी हुआ है उसका नाम पता कर लीजिएगा और उनका नाम पूछ लीजिएगा, उसको थोड़ा सा मिट्टी यह ले जा ले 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 हैं। अब आपको एक आसन तैयार करना है। आप घर में भी यह कर सकते हैं या फिर बाहर में भी कर सकते हैं। उनको आपको वहाँ आसन लगाना है, इसको भी ध्यान से सुनिए। वहाँ पे पानी की चौका लगाना है। पानी चौका लगाने के बाद में उसमें वो जो घर की मिट्टी है उसको रख देना है। मिट्टी रखने के बाद में उसके ऊपर में एक दीपक जला देना है, दीपक जलाना है। अब वहाँ पे आपको एक नारियल और बंगला पत्ता, लौंग इलायची और नींबू नींबू वहाँ तीन रखिएगा, तीन नींबू रखना है। उसके बाद में नारियल को लेकर के या फिर होम धूप दे करके आप वहाँ प्रार्थना करना है कि मैं यह फरियादी है, अमुक व्यक्ति का उसका नाम लेना है वहाँ पे, इस व्यक्ति का यह चीज़ चोरी हो गया है, कृपया करके जिन्होंने चोरी किया है उनके लिए दंड देने के लिए उसको सजा दे या फिर वह सामग्री को रिटर्न कर दे, वापस कर दे। इस उद्देश्य से मैं यह विधान करने जा रहा हूँ, कृपया करके इस कार्य को संपूर्ण करें, ऐसा आपको बोलना है। उसके बाद में गणेश गणेश जी का सुमरन करना है, फिर गुरु मंत्र या फिर गुरु का सुमरन करना है, या फिर ग्राम के देवी देवता, उसके बाद में ग्राम के देवी देवता, इष्ट देवी देवता और उनके ग्राम के देवी देवता। तो उनके गांव के देवी देवता सबसे पहले अपने गांव का ठाकुर देवता, माता और शीतला माता, इनका आ, आपको ध्यान करना है, पूजन करना है। यदि होम धूप दे रहे हैं तो आग जला करके उसमें सराई का धूप या फिर दशांश धूप आपको थोड़ा सा देते रहना है और मन ही मन यह बात आपको बोलते रहना है। इस तरह करना है अपने गांव के देवी देवता, इष्ट देवी देवता और कुल देवी देवता को। उसके बाद में उनके गांव के ठाकुर, जिन अगर दूसरे गांव का है तो उनके अमुक गांव का ये ठाकुर देवता मैं आपको सुमरन कर रहा हूँ, आप अर्जी भी सुनिए। और उसके बाद वहाँ का माता और शीतला माता और भैरव और महाकाली, इन सभी को आपको सुमरन करना है। इसके बाद में आपके शरीर में सुरक्षा घेरा और सुरक्षा घेरा शरीर बंधन के लिए आपको चला देना है। और मैं <clears throat> निर्बोध जान करके मैं यह नहीं जानता हूँ कि कौन चोरी किया है क्या नहीं किया है। हे माता रानी, कृपया करके जिन्होंने चोरी किया उनको उचित सजा दीजिए या उनको ऐसा कर दीजिए कि तो उनका सामान वापस कर दे, ऐसा आपको बोलना है, बोल करके सुमरन करना है। यह हो गया, इतना आपका सुमरन में आता है। अब वहाँ पे आपको एक कुंड तैयार करना है, एक कुंड तैयार करना है। कुंड तैयार करने के बाद में वह कुंड जो है त्रिकोण भी बना सकते हैं और चौकोन भी कर सकते हैं या फिर किसी भी तसला में यहाँ रख करके भी कर सकते हैं। इसमें पांच प्रकार के लकड़ी का प्रयोग होगा, जिसमें आँख का लकड़ी, बेल का लकड़ी, पीपल का, बरगद का, इस आपको मिला करके करना है। इसमें ज़्यादातर आँख का होना अनिवार्य है, आँख का लकड़ी कम से कम हो, आँख का यदि नहीं हो तो पीपल का हो, लेकिन बर, पीपल, आँख ये तीनों में से एक लकड़ी होना ही होना है, यह करना है। उसके बाद में उनको आग प्रज्वलित करना है, हे अग्निदेव प्रज्वलित हो बोल के। उसके बाद में वहाँ पे नौ ग्रह देवी देवता के नाम से आपको थोड़ा सा उसमें होम धूप देना है। उसके बाद में यह हो जाएगा। अब जो अब वो हो गया। अब उसके बाद में जो हवन सामग्री डालने हैं तो हवन सामग्री जो आपका बनेगा, दही ले लेना है आपको, गाय का दूध का दही और उसमें सेंधा नमक, सेंधा नमक यानी काला नमक कहते हैं, उनको मिला लेना है, मिला लेना है, दोनों को तैयार कर लेना है उस दही में। अब उसको आम के पत्ता में, आम का पत्ता लेना है, उसको आप उसमें आम के पत्ता से लेना है, मतलब उसको पकड़ने के लिए, उठा करके डालने के लिए हाथ से आपको नहीं डालना है, आम के पत्ता से आपको लेना है और उसमें मंत्र पढ़ते हुए आपको हवन करना है। यह हवन 108 बार रहेगा। उसमें लास्ट में जब मंत्र पढ़ेंगे उसके बाद लास्ट में उस व्यक्ति के लिए प्रार्थना करेंगे कि यह जो जिन्होंने चोरी किया है उनको ही सजा मिले या उनके शरीर में फोले पड़े, ऐसे जो, जो सजा देना है वो करना है। आपको मंत्र पता चल जाएगा, या उनको जो सजा है या वापस कर दें, या बोल करके आपको हवन करना है। मंत्र में लास्ट में मंत्र पढ़ेंगे उसके बाद में उसमें स्वाहा बोलना अनिवार्य है, मैं आगे बता दूंगा। इस तरह से यह विधान है, इसको करने से एक सौ आठ बार इसका हवन करना है और विधान करना है। अब मैं पहले बताते हैं मंत्र, उसके बाद कुछ सावधानी बताऊंगा। मंत्र इस प्रकार है।
पांच बाण ले हाथे, अर्जुन चले चोर के साथ, दही नोन का आहुति दे, चोर के देह फफोला पड़ी, भेल दुहाई गौरा पार्वती की, नैना जोगनी की, स्वाहा।
इसी तरह यह मंत्र है, इसी मंत्र का आपको प्रयोग लेना है। और इसमें विशेष सावधानी, जब ये परिपूर्ण हो जाए उसके बाद अंतिम में एक नींबू काट करके उनको शांत कर देना है कि अब हे शीतला माता, हे महाकाली, हे भैरव, आपको यह पूर्णाहुति तो कृपा कर उनको आप समझा दीजिए, उनको सामान वापस ले या उनको दंड दीजिए, ऐसा आपको बोल जिन्होंने चोरी किया है। अब इनसे होगा कि उनको जैसी यह प्रयोग करोगे उसके <clears throat> 12 से 24 घंटा के अंतर्गत में उसके शरीर में फफोले पड़ने शुरू हो जाएंगे, जिससे कि वह व्यक्ति तिलमिला करके उस व्यक्ति के प्यास में आ जाएगा कि क्या करवाए हो या किस क्या हो गया है, कि भाई शांत कर दीजिए। वह बोलेगा तो आप सामान ला दीजिएगा, हम ठीक कर देंगे। तब उस व्यक्ति से आप जो है नारियल, बंगला पत्ता, लौंग इलायची और जो सामान पूजा सामान में वो तीनों का ले लीजिएगा, शीतला माता के लिए देने के लिए और भैरव के लिए देने के लिए और महाकाली के लिए देने के लिए, इन सभी सामग्री ले लीजिएगा और उन सामग्री को लेकर के उनसे शरीर से सात बार उतारा कर दीजिएगा। साथ ही साथ तीन नीम का डगाली लेना है, उनको भी आपको उनके शरीर से उतारा कर देना है कि हे माता इनको क्षमा कर दीजिए और यह सामान ले आया है तो उनको ठीक कर दीजिए, ऐसा उनको प्रार्थना करके और वहाँ पे माता का बोल मंत्र आप सुना दीजिएगा, उसके बाद में वो ठीक हो जाएगा। इसे बोल मंत्र आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिएगा, माता का बोल मंत्र वहाँ पे लिख दिया जाएगा या फिर उसका लिंक दे दिया जाएगा। इस तरह से प्रयोग है। यह प्रयोग आप करके उन जिनका भी चोरी हुआ है वो कुछ हुआ है उनको आप इसके ज़्यादा से पता आप लगा सकते हैं, उनको यह विधान कर दीजिए ताकि वो व्यक्ति और किसी की चोरी न करे। दोस्तों यह जानकारी आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। मेरे चैनल में आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल बेल का प्रेस करके आज सेलेक्ट जरूर कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन अगर पहुंच आपके पास में पहुंच सके। दोस्तों यह जानकारी बताने के उद्देश्य से जनहित जन कल्याण और दूसरों का भला हो इस उद्देश्य से बता रहा हूँ। ग्रामीण मंत्र और साधना के बारे में आपको जानकारी देना और यह विलुप्त ना हो ताकि इसके बारे में आप जान सको, समझ सको, इसके केवल जानकारी के उद्देश्य से बताया गया है। अब तक आपने वीडियो देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।